बहनों, हरी सब्जियाँ पोषक तत्वों से भरपूर होती हैं और बिना सब्जी के तो हमारी रसोई और थाली पूरी हो ही नहीं सकती। ऐसी ही एक सब्जी है सहजन या मुनगा। जी हाँ, मुनगा की फलियाँ पोषक तत्वों से भरपूर होती हैं। केवल फलियाँ ही नहीं, फूल और पत्तियाँ भी इसके काम आती हैं। पोषक तत्वों से ये भरपूर होती हैं और मुनगे की अधिक जानकारी के लिए हमने अपने स्टूडियो में आमंत्रित किया है डॉक्टर आकांक्षा पाण्डे को, जो वैज्ञानिक हैं आहार एवं पोषण की कृषि विज्ञान केंद्र होशंगाबाद में। आपका बहुत बहुत स्वागत है आकांक्षा जी, नमस्कार।
धन्यवाद।
आकांक्षा जी, आप सबसे पहले यही बताएँ कि मुनगा क्या है और इसके पौधे की भी हमें थोड़ी जानकारी दीजिए।
सहजन एक बहुवर्षीय पौधा है जिसका वनस्पतिक नाम मोरिंगा ओलिफेरा है। सामान्यतः ये एक कमजोर तना और छोटी पत्तियों वाला लगभग 10 मीटर का ऊंचा पौधा है और ये एक ऐसा पौधा है जिसकी जड़ से लेकर तना और पत्ती तक पूरा पौधा भोजन के रूप में उपयोग किया जा सकता है। अगर अपन सहजन की बात करते हैं तो अपन इसको किसी भी प्रकार की मिट्टी में लगा सकते हैं। सबसे ज्यादा उपयोगी जो मिट्टी होती है वो छह से सात दशमलव पांच पीएच मान वाली बलुई मिट्टी इसके लिए अच्छी होती है। और इसका जो तापमान होता है पौधे के बढ़ने के लिए वो होता है 25 सेल्सियस से 30 सेल्सियस। इसकी बढ़त बहुत अच्छे से हो पाती है। सहजन का पौधा अगर आप लगाना चाहते हैं तो मैं तो अपनी ग्राम लक्ष्मी सुनने वाली बहनों से कहूंगी कि हर घर में एक पौधा जरूर होना चाहिए। लेकिन यदि आप उसको व्यावसायिक रूप में भी इसकी पत्तियों का पाउडर बना के बेचना चाहती हैं, इसके फलों का उत्पादन कर कर आप इसका बेचना चाहती हैं, तो आप एक एकड़ में भी और आधे एकड़ में भी जैसी आपकी इच्छा हो आप इसकी खेती कर सकते हैं।
जी, हम ये जानना चाहेंगे आकांक्षा जी कि इसमें कौन-कौन से पोषक तत्व पाए जाते हैं।
देखिए, मुनगा को एक तरीके से अमृत बोला गया है। इसमें बहुत ज्यादा पोषक तत्व पाए जाते हैं। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया कि जड़ से लेके पत्ती तक और फूल तक इसकी मतलब पूरा पेड़ ही बहुत पोषक तत्वों से भरपूर है। तो अगर इसकी सहजन की पत्तियों की अगर आप बात करें तो इसमें जो कार्बोहाइड्रेट है, 100 ग्राम अगर अपन पत्ती इसकी खाते हैं तो इसमें जो कार्बोहाइड्रेट है वो 8.2 ग्राम है। वसा इसमें 1.40 ग्राम है, प्रोटीन इसमें 9.40 ग्राम है, पानी इसमें 78.66 ग्राम है। यह vitamin A, thiamine, riboflavin, niacin से भरपूर है। इसमें जो विटामिन सी मुख्यतः जो कि रोगों से लड़ने के काम करता है वो 51.7 mg है। और कैल्शियम और लोह तत्व की पूर्ति भी इससे बहुत अच्छी होती है। कैल्शियम इसमें 80, 185 mg होता है और लोह तत्व इसमें चार एमजी होता है। आप समझ ही गए होंगे इसके पोषक तत्वों की मात्रा सुन के कि ये कितना पोषक तत्वों से भरपूर है।
अगर हम मुनगे की फलियों की बात करें तो उसमें कितने पोषक तत्व होते हैं और कैसे होते हैं?
देखिए, अगर आप मुनगे की फली की बात करते हैं तो अगर आप 100 ग्राम मुनगे की फली खाते हैं तो उसमें भी आपको carbohydrate, protein, potassium, calcium, iron भरपूर मात्रा में मिलते हैं।
हम्म। अगर हम किसी और अन्य भोज्य पदार्थ से इसकी हम अगर तुलना करें तो उसमें हम किस तरह से इसको अनुमानित कर सकते हैं?
देखिए, अगर आप 100 ग्राम मुनगे की पत्ती को एक दिन में ले रहे हैं तो यह दही से 9 गुना ज्यादा प्रोटीन देता है।
हम्म अच्छा।
दही की तुलना में इसमें 9 ग्राम प्रोटीन ज्यादा होता है। संतरे की तुलना में 7 ग्राम विटामिन सी ज्यादा होता है।
हम्म
गाजर की तुलना में 4 गुना ज्यादा विटामिन ए होता है।
हम्म हम्म
केले से 15 गुना ज्यादा पोटेशियम होता है।
हम्म
पालक से 25 गुना ज्यादा आयरन होता है और दूध से 17 गुना ज्यादा कैल्शियम पाया जाता है।
हम्म हम्म हम्म
हम सभी सुनते आए हैं कि दूध जो है वो एक पूर्ण आहार है।
हम्म
तो आप जब देख रहे हैं कि दूध से ये 17 गुना ज्यादा कैल्शियम दे रहा है तो आप इसको समझ सकते हैं कि यह कितना पोषक तत्वों से भरपूर है।
हम्म तो क्या हम सहजन की जो पत्तियाँ हैं उनको सूखे रूप में भी उपयोग कर सकते हैं?
अगर आप सहजन की पत्तियों का, जैसे आपको अगर घर में पेड़ है तो ताजी पत्तियाँ ज्यादा अच्छी होंगी।
हम्म
आप डेली के खाने में उसको उपयोग कर सकते हैं।
हम्म
रोजमर्रा में अगर आप दाल बना रहे हैं, दाल में पत्तियाँ काट के डाल दीजिए, आटे में मिला के डाल दीजिए।
हम्म हम्म हम्म
जैसे आपको, जैसे कि आप पालक और मेथी की भाजी उपयोग करते हैं, है ना, जैसे भी हरी भाजी उपयोग करते हैं वैसे ही आप मुनगे की भाजी का उपयोग कर सकते हैं।
हाँ। वैसे
और जैसे आप मेथी की भाजी सुखाकर उपयोग करते हैं वैसे ही आप मुनगे की भाजी को भी सुखाकर उपयोग कर सकते हैं।
हम्म हम्म हम्म
मतलब ये 300 बीमारियों से लड़ने का काम भी करता है। तो जी, अगर आप सभी लोगों ने अभी तक आप लोगों ने सुन लिया होगा कि मुनगा 300 बीमारियों से लड़ने का कार्य करता है, तो कैसे?
तीन सौ बीमारियों से। हम्म
सबसे बड़ी बात यह होती है जो हमारा शरीर बना हुआ है वो पोषक तत्वों से मिलकर बना है।
हम्म
अभी अपन ने ये जानकारी ले ही ली कि इसमें पोषक तत्व कितने हैं।
हम्म
तो शुरुआत हम करते हैं जो कि आजकल बहुत ज्यादा बच्चों को भी समस्या आती है पेट दर्द की या फिर कब्ज की। तो कब्ज की समस्या अगर आपको है, इसमें बहुत ज्यादा रेशे होते हैं। मुनगे की फली में भी बहुत ज्यादा रेशे होते हैं और मुनगे की पत्ती में भी रेशे होते हैं, तो ये कब्ज की समस्या को दूर करता है। यदि हमारे बच्चों को, छोटे बच्चों को पेट में कीड़े हो गए हैं तो अपन अगर इसकी पत्ती का चूर्ण एक एक चम्मच तीन बार पिला दें तीन दिन तक, तो उसमें जो भी उसके पेट के कीड़े हैं वो भी निकल जाएँगे।
हम्म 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 जी। जैसे ब्लड प्रेशर है या और कोलेस्ट्रॉल की समस्या भी बहुत होती है, हृदय रोग जैसी चीजें होती हैं, तो मुनगे से ऐसे कौन से और गुण मिलते हैं कि इनमें हमको सहायता मिल जाए?
देखिए, हृदय रोग, मेटाबॉलिक डिसऑर्डर, डायबिटीज, इन ये सब किसके कारण होता है कि एक डायबिटीज का जो फैक्टर होता है वो इंसुलिन के कारण होता है और ये इंसुलिन रेजिस्टेंस है जो मुनगा है वो इंसुलिन रेजिस्टेंस है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म
इसकी वजह से जो जलन है और सूजन है इन सब चीजों में राहत मिलती है और इंसुलिन अच्छे तरीके से अपना काम कर पाती है।
कर रहा है।
तो डायबिटीज में इसलिए अपन कहते हैं कि ये फायदा करता है।
तो क्या इसके फूल और बीज भी काम आते हैं?
हाँ देखिए फूल है जितने भी औद्योगिक अपने जो ब्यूटी प्रोडक्ट होते हैं ब्यूटी प्रोडक्ट होते हैं इसमें इनके फूलों की जो मतलब तेल होता है वो निकालकर उपयोग किया जाता है।
हम्म हम्म हम्म।
और जो इसके बीज होते हैं उनको भी निकालकर सुखाकर उसका तेल बनाया जाता है और वो तेल अगर किसी को ज्यादा हेयर फॉल हो रहा है या फिर स्किन में कोई भी सोरोसिस एक्जिमा इसकी भी जो दवाइयां कंपनी बनाती हैं वो लोग भी इसके तेल का उपयोग करती हैं।
हम्म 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 तो आकांक्षा जी एक और समस्या जो है वो अभी बहुत ज्यादा देखने में मिल रही है हमारी महिलाओं में वो है थायराइड की समस्या।
जी।
क्या थायराइड में भी इसकी मतलब उपयोगिता है?
जी बिल्कुल, इसमें थायराइड रोगियों को सहजन का अवश्य सेवन करना चाहिए। जिन भी महिलाओं को या पुरुषों को थायराइड की समस्या होती है, ज्यादातर महिलाओं में ही पाई जाती है ये, तो थायराइड ग्लैंड इससे अगर अपन सेवन करते हैं तो अधिक सक्रिय हो जाती है।
हम्म
और महिलाओं को जो थायराइड की गोली वगैरह लेनी पड़ती है, अगर वो नियमित रूप से मुनगे की पत्ती का उपयोग करें तो उनको गोली से भी छुटकारा मिल जाए।
हम्म। आजकल हर्बल टी का बहुत ज्यादा चलन चलता है तो क्या इसमें भी इसकी उपयोगिता है?
जी बिल्कुल, कई हम लोग जो हैं मुनगे की पत्ती का लोग बाग वैसे उपयोग नहीं करते हैं और बहुत ज्यादा चाय पीने की आदत होती है जिनको, तो हम उनको ये सलाह देते हैं कि आप दिन में दो बार मुनगे की पत्ती या मुनगे की पत्ती का चूर्ण पानी में उबाल कर और उसमें थोड़ा सा लेमन डालकर और आप उसको एज ए हर्बल टी पीजिए, तो चाय से होने वाले नुकसान भी नहीं होंगे और इसके जो पोषक तत्व आपको मिलने हैं वो पूरे पूरे मिलेंगे।
हम्म। ये तो सारी बातें हमने कुछ घरेलू कर ली, क्या व्यावसायिक स्तर पे हम इसका उपयोग कर सकते हैं और कर सकते हैं तो कैसे?
जी। देखिए, मैंने अभी आपको शुरू में बताया था कि व्यावसायिक स्तर पर अगर आप चाहें तो मुनगे की खेती कर सकते हैं।
हम्म।
मुनगे की खेती बहुत लोग कर रहे हैं और आज जैसे कि आपने इसकी उपयोगिता देख ही ली, तो इसकी इतनी ज्यादा उपयोगिता है कि मार्केट में इसकी डिमांड है।
हम्म
तो अगर आप चाहें तो इसको एक एकड़ में, आधे एकड़ में आप लगाइए और इसको बेचिए। बहुत कम समय में भी फल देने वाली वैरायटी आ गई है।
हम्म।
उसमें एक है छह माह में जो पौधा फल देने लगता है उसकी वैरायटी है P K M one P K M two Coimbatore two. ये कुछ ऐसी वैरायटी है जो अगर अपन अपने खेत में लगाते हैं तो वो छह महीने में फल देने लगती है और जड़ से लेके तना तक इसका आप बेच सकते हैं।
बिल्कुल। अगर हमारी किसी बहन को इसके विषय में और कोई जानकारी चाहिए हो तो कृषि विज्ञान केंद्र में आकर वो आपसे संपर्क कर सकते हैं।
जी बिल्कुल बिल्कुल। अगर किसी भी बहन को सहजन की खेती करनी है या सहजन के उपयोग के बारे में और भी अधिक जानकारी चाहिए है तो वो कृषि विज्ञान केंद्र होशंगाबाद या पास के स्थित किसी भी कृषि विज्ञान केंद्र में आकर पूरी जानकारी एकत्र कर सकते हैं।
तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका, आपने इतनी अच्छी जानकारी दी मुनगे के बारे में। हम आशा करते हैं कि हमारी बहनें भी इसका पूरा उपयोग करेंगी। आप हमारे स्टूडियो में आई, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।